एलो फ्रेंड्स आजू दमारी साथे शेयर करीस मकाईना शाक नी रेसिपी तो आ शाक घरे एकदम ओछा खर्चामा बनी जाये छे जेने आपड़े अमुक टेप साथे एकदम पंजाबी धाबा स्ट्राइल बनावसू तो आज अनक महमा नावा न होए के पजी सांचे जंबा मां एकवाड चोकस थी ट्राइ करवाजे हूँ मकाईनू शाक बनावनू शरू करी है लाखेली रेसिपी वीडियो साथे जोवा माटे गूगल प्ले स्टोर माथी डाउनलोड करो नेहास कुक बुक एप साथे मारी चैनल ने सब्सक्राइब करी बैल आइकोन ने जरूर थी दपावो नवा रेसिपी वीडियो साथी पहला जोवा माटे पंजाबी धाबा स्टाइल मकाईनू शाक बनावा पैन माँ बे मोटी चमझेलू बटर आट करी दईये अहिया तमे तेनी जेगे गीनो उप्योक पन करी शाको छो अवे बटर बड़े नहीं तेना माटे तेमा थोड़ू तेल आट करी दईये अवे में आईया बेक खाप अने वज़िन माँ 300 ग्राम जिटला मकाईना दाणा ली देला छे तो में दाणाने फक्त पांत थी 7 मिनिट माटे घरम पाणी माँ थोड़ी हर्दर साथे बोयल करी ली देला छे तेने एट करीने बटर माँ दाणाने सारीते रोस्ट करी लईये तो दाणाने आहर इतना थोड़ा बटर माँ रोस्ट करवा थी तेनी उपर भटर नुए कोटिंग आवी जये छे साथे बटर नी फ्लेवर एब्सोब करीने दाणा शाक माँ एकदम टेस्टी लागे छे तो लगबग 3 मिनिट जेव थाई ग्यूँचे अन्य आपणा दाणा सारीते रोस्ट सेग्या छे आपड़े तेने ब्राउन नथी करवा ना तो होए तेने प्लेट माँ काईडी लगिये हने अवे तेज बैंड माँ पाथी 6 मोटी चमचेटलू तेल एट करी देये तो आशाक नहुँ कोंटी टीमा बनाओ छू एटले में तेलनू प्रमाण थोड़ू अधारे राखेलू छे हावे तेमा एक मोटी चमचेटलू जीरू धापड़ू जीरू सारीते ककडिग्यू छे हावे में याँ साथी आठनां और एक मोटी चमचेटला लसने टुकड़ा लिदेला छे साथे 22 जीटला आदू ना टुकड़ा अने त्रोन लीला मर्चाना टुकड़ा एट करीने आदू मर्चाने लसने सारीते साथ ड़ी लईये तो लगबग एक थी बे मिनिट माज आपड़ा आदू मर्चाने लसन सारीते सत्राई गया छे तो हावे में याँ डोट कप अने चार मीडियम साइजने डुगड़ी ने जीनी सुधारी लिदेली छे तेने एट करीने डुगड़ी ने सारीते साथ ड़ी लईये तो डुगड़ी ने साथ ड़ी बगते अपड़ी गेसने फ्लेम मीडियम टू हाई राखवानी छे अने तेने सत्तत धलावता रहवानू छे जीजिते एक दम फटाफट सत्त ड़ाई जये तो लगबग बे मिनिट जे उठाई ग्युचे अने आपड़ी डुगड़ी एकदम सारीते सत्रे ने उपड़ी आरीतनी गूल्डेन ब्राउन थेगेच तो हावे गेसने फ्लेम लो करी दईये अने मसालामा एक चमचेटलो हर्दर पावडर अने शाकनो कलर एकदम सरसावे तेना माटे 2 मोटी चमचेटलो कощmberी लालमच्चु पावडर चाथे 2 मोटी चमचेटलो धाणा जीरू पावडर अने एक चमचेटलो शेकिला जीरानो पावडर एट करी दईये आने मसालाने तेलमा सारीते सात्री लेईगे तो मसालाने आहरीतना तेल मा सातेडवा थी शाकनो कलर अने स्वाद एक धम धाबा स्टाइल आवे छे चाथे मसालाने सातेड़ जी वकते आपड़े गेसनी फ्लेम लुओ राखवानी छे जेदी ते जहरा पड़ बड़े नहीं तो लगबग एक थी बे मिनिट जेव थाए क्यों जे अनने अपड़ा मसाला साहरीते सतने ने तेनी साइड़ मासी तेल छोटू पड़े गयो जे तो हवे में या एक कप जिला टमेटाना टुकडाली देला छे तो में बे मोटी साइजना टमेटाना जीना टुकडा करीली देला छे साथे में एक कप और बे मोटी साइजना टमेटानी आहर इतनी प्यूरे करीली देली छे आते आपले तमेटा फटा फट सोफ्ट थे जए तेना मांडे स्वाध प्रहने मीठो अट करीदेए आने तेने साऱीते साथ डी लईए तो टमेटाने साथरती वकते आपणे गेसनी फ्लेम मीडियं होट राखवानी छे तेने हाई गेस नी फ्लेम पन नथी साथढडवाना नहीं तो ते बराबर कूक नहीं थाई तो यह शाक नी ग्रेवी मा में टमेटाना टुकला अने टमेटानी प्यूरे एम बनने नोप्योग करेलो चे टमेटाना टुकडा ग्रेवी ने एक दर दरू टेक्षर आपसे चारे टमेटानी प्यूरे शाक ने एक स्मूध ने सापसे तप्र टमेटा सतलाई छे त्यां सुधी साक मा एट करवानी वाईट पेस्ट बनावी लए तुमें ये वनफोर्थ कप अने दस थी बान नंग जेटला काजूने थोड़ी वार माटे गराम पाणी मा पलाडी दिदेला ता जेजे थे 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 थोड़ा सौफ्ट थाई जाए साथे में तिटलाज प्रमाण मा एटलेगे वनफोर्थ कप अने चार मोटी चमजेटला मगश तरी ना बी ने पन थोड़ी वार माटे पलाडी दिदेला ता तो में ये वाईट पेस्ट मा काजूने मगश तरी ना बी ने सरका प्रमाण माली देला छे तो हवे बनने वस्तू एकदम सारी ते पिसाई जाए तेना माटे अड़धा काप जेटलू दूध आड़ करी देली चे साथे में ये एक मोटी चमजेटली घर्णी मलाईली देली चे तो पेस्ट मा थोड़ी मलाई आड़ करवा थी ते एकदम क्रीमी बने चे अने हवे तेने सारी ते ग्राइंड करी लगे तो बद दीवस्तो ग्राइंड थेने अपड़ी आरीतनी स्मूध अने एक दम क्रीमी वाइट पेस्ट सायाड थेगे छे तो अपड़ी वाइट पेस्ट सायाड थेगे छे थोड़ा काजू साथे 5-7 मिनिट माटे बोयल करी ले जो अने पची तेनू पाणी काडी ने तेने मिक्षर जहर मा ग्राइंट कर सो तो पन तमारी आरितनी वाइट पेस्ट बनी जासे अने हवे टमेटा ने जोईए तो टमेटा एकदम सारीते कूक थेने आरितना सोफ्ट थाई गया छे अने ग्रेवी साथे सारीते बढ़ी गया छे चो आ समय तमारा टमेटा थोड़ा पन अखा खा होए तो तेने थोड़ी बार वधू कूक करे ले जो तो वे शाकनी ग्रेवीने क्रीमी टेस्ट आफवा माटे तयार करेली वाइट पेस्ट ने एड़ करी दाईये अने तेने सत्त धलावता जेने सारीते कूक करी लईये तो वाइट पेस्ट एड करी रापची आपने तेने सत्त धलावता रेवानुचे तो लगबग त्रोन थी चार मिनिट जे उठाई ग्यूचे अन्ने आपटी ग्रेवी नी साइड्स मा थी आर इतना तेल छोटू पड़ी ग्यूचे मिन्स ते सारी ते गोग थाई गेचे अने जरापन काची न थी तो अवे ग्रेवी मा रसो करवा माटे में एक कप जेटलू घरम पाणी ली देलू छे तेने करेली वाइट पेस्ट वाडा मिक्षे जहर मा एट करी देए अने पेस्ट ने सारी ते लाईने पाणी ने ग्रेवी मा एट करी देए आने सार इते मिक्स करी लएए तो ठंडा पाणी निजेगे थोड़ू गरम पाणी एट करवा थी शाक नी कुकिंग प्रोसेस चालू रहे छे आने तेनी मसालानी फ्लेवर पन चड़वाई रहे छे आशाक थोड़ू थीक होई चे इतले आपणे ग्रेवी माँ वधू पड़तू पाणी एट नथी करवानू आने हावे ग्रेवी माँ आपणा बटर माँ साजरीला मकाईना धनाने एहेट करी देए आने सार इते मिक्स करी लए आने हावे डाक और डाकी ने धीमा गैस पर शाक ने पात थी साथ मिनिट माटे कूक करी लए जेती मकाईना दाना माँ ग्रेवी नी एक तम सरस फ्लेवर एब्सॉप थाई जाए तो लगपक शाथी साथ मिनिट जो उथाई ग्यूचे हावे ठाक करने खोली लए तो तमें जोई शाको छो के ग्रेवी नी साइड्स माथी तेल छुट्टू पड़ी ग्यूचे तो हवे आ समय तेमा अर्दी चमचेलो गरम मसाला पाउडर एक चमचेली कसूरी मेथी एड करी ने तेने सार रिते मिक्स करी लए अने शाक ने 2 मिनिट माटे कूक करी लए तो लगबग 2 मिनिट जेऊ थाइग्यू छे अन्या प्रुशाक एकदम सारिते कूक थाइग्यू छे तो गेसी फ्लेम बंद करी दाइए अने तयार थाईला शाको पर थोड़ा कोथवी ना पान अने थोड़ा पनी ने खमणी ने अने पानी ने जेगी आये चीज नू उप्यूक माट करी शको छो तो अब ड़ो एक दम धाबा स्टाइल क्रीमी अने टेस्टी मकाईनो शाक तैयार थेग्यू छे तो हावे तेने परोठा साथे साउक करी लगे तो गारे पहली जुआर मां एक दम धाबा स्टाइल मकाईना शाकनी रेसिपी जो तैमने गमी होए तो मने कमेंट सेक्शन में जरूर ठीके जो साथे मारा वीडियो ने लाइक अने फ्रेंड्स अने फेमिली मां शेर कर जो तो फरी मढ़ी एक नवी रेसिपी साथ है